उधर मेत्य परदेश के दीवा में एक बार फिर धर्दी के भगवान कहे जाने वाले डॉक्टर पर महिला की मौत के लिए जिम्मेवारी का आरोप लगा है मामना कांधी मेमोरियल अस्पताल के कायनी वालका है जहान नवचात को जनम देने के बाद महिला की मौत हो गई आपको बता दे कि गांधी मेमोरियल अस्पताल में उस समय हंगामा खड़ा हो गया जब बच्चे को जनम देकर मार की मौत हो गई अगर नई हुई सर कि उसको दर्द था तो दर्द तब तक था ठीक था फिर उसके बाद जब उसको इंजेक्शन लगाएं बाटल लगाएं तो जब बेबी आने लगा है तो उसको चीरा लगा के बेबी बाहर लाएं तो बेबी बाहर लाएं उसको संसी से संसी से पकड़ के ख अड़ाराई कर दोड़ा आगाएं पिर छोड़ के चली गए लिए फिर आए तो थोड़ा ताका लगाईं तब तक हो चिलाने लगी थे कि मुझे कुछ भी दिखाई निए देद रहा हुआ और मैं बार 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 बला देखिए उसको चगर आ रहे आ रहे हैं आ परसान मत हो य बारे नौवजेय उसको दुबार तिवार अटांकर लगाने गई है, thिवार अटां कर लगाने ँप आए लूपकर आए हैं, तब जिब बोली हैं कि इसको तुम पाल्स चल रहा है कुछ चल रहा क्या कर रहे होता है वहीं दूसरी तब इस मामले की जानकारी मिलते ही CMO ने कहा कि मामले की उचित जाच कराई जाएगी कि इसकी वाइप डेड़ वे बरती हुई थी और छेवेश देले लिए लोने के बाद एक गंटे दो गंटे बाद बाद बूसीजियस होगी और सीने डाक्टर भी आ गये थे पर उसकी डेट हुग गये कि इसने डाक्टर ने मुझे बताया है कि इसको इंबुलिज मो गया है अब इनके परजल कह रहे हैं उसका पोस्पांटम होगा पोस्मार्टम में सही कारणम्रत का पता चलेगा इन लोगों के साथ नहीं वो तो मेरी जानकारी में नहीं है पर इन लोगों ने बताया है वीडियो मुझे दिखलाया है तो उन डाक्टर भी कारवाई हुग जिनका डिलेवरी थी और करीब शाम कोई आया थे पहां पजे नॉर्मन डिलिवरी से बच्चे का पैदा होना बताया जा रहा है उसके बाद किनी कॉम्प्लिकेशन के चलते मदर की डेथ हुए है परिजनों का ये खुग है कि इसमें डाक्टरों खिला पर वही हो सकती है त कि अबश्यों सकती है